हेलो फ्रेंड्स, आप सभी लोगों का स्वागत है आपके अपने परिवार यूट्यूब चैनल FRESHER CLASSES में। तो फ्रेंड्स, आज का जो वीडियो सेशन है यह आधारित रहेगा आपका साइंस का प्रीवियस ईयर का क्वेश्चन प्रैक्टिस सेट नंबर 18 पर। तो आइए पहला क्वेश्चन लेते हैं। तो जो भी बच्चे लोग bihar deled entrance exam 2024 की तैयारी कर रहे हैं तो वो अगर इस वीडियो पर आए हैं तो वीडियो अंत तक देखिएगा और नए हैं, नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, ठीक है। तो चलिए क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। अनावश्यक खराब, अनावश्यक मतलब खराब ईमेल को कहा जाता है, मतलब खराब ईमेल को क्या कहा जाता है? तो उसे कहा जाता है spam. Spam, option A S P A M, English में बोलेंगे तो इस तरह से। तो आपका ऑप्शन ए राइट हो गया। खराब ईमेल को क्या कहा जाता है? स्पैम कहा जाता है। आगे, सूचना की सबसे छोटी इकाई जिसे एक कंप्यूटर समझ सकता है और क्रिया कर सकता है को कहते हैं। तो सूचना की सबसे छोटी इकाई आपका क्या कहलाता है? बिट कहलाता है। इंग्लिश में बोले तो बी आई टी, बिट, ठीक है, जिसे सिर्फ कंप्यूटर समझता है और उसके अनुसार क्रिया करता है। ऑप्शन डी राइट हो गया। आगे बढ़ते हैं। डेटा मतलब सूचना, डेटा को सूचना भी बोलते हैं, इंफॉर्मेशन इंग्लिश में। कंप्यूटर में डैश के रूप में स्टोर की जाती है। जो डेटा होता है वो कंप्यूटर में किस रूप में स्टोर की जाती है? तो फाइल के रूप में स्टोर की जाती है। किस रूप में स्टोर की जाती है? तो फाइल के रूप में स्टोर की जाती है। ऑप्शन बी राइट हो गया। आगे आइए, कीड़े पानी की सतह पर बिना डूबे घूम सकते हैं। जो कीड़ा होता है, कीड़ा में कौन कौन आ जाता है? जैसे कीड़े में देखिएगा आपका मच्छर आता है ना, जो मच्छर होता है वो कीड़ा ही एक तरह का होता है। तो इसी का एक एग्जाम्पल पकड़ते हैं कि जो मच्छर आप देखे होंगे कि वो क्या होता है, पानी की सतह पर तैर सकता है, घूम सकता है। तो ऐसा ये क्यों कर पाता है मच्छर? जैसे ये एक बाल्टा बना लेते हैं हम लोग, ठीक है, इसमें पानी है, तो इसमें आप देखोगे जो मच्छर होता है, जो मच्छर होता है वो तैर पाता है, पानी की सतह पर खड़ा हो पाता है। तो ये क्यों होता है? और इसमें मान लीजिए ये पानी भरा हुआ है, तो ऐसा क्यों कर पाता है? क्योंकि पानी सनाय के कारण से नहीं, ये भी नहीं, पानी के पृष्ठ तनाव के कारण। हाँ, ऑप्शन सी के कारण ऐसा कर पाता है। किसके कारण कर पाता है? तो पानी के पृष्ठ तनाव के कारण ऐसा कर पाता है। तो ऑप्शन सी राइट हो गया। आगे आइए, तापक्रम की एसआई इकाई क्या है? क्या पूछा है? टेम्परेचर का एसआई मात्रक क्या होता है, ये आपको बताना है। तो वो होता है आपका केल्विन। क्या होता है? जिसे हम के से रिप्रेजेंट करते हैं। तो ऑप्शन ए आपका राइट है। आगे आइए, निम्न में से कौन सा विटामिन ई के का एक अच्छा स्रोत है? विटामिन ए का सबसे अच्छा स्रोत इसमें से कौन है, आपको पूछ रहा है। विटामिन ई का एक अच्छा सोर्स पूछ रहा है, तो कौन हो सकता है? तो उसमें आपका सब्जियां होता है। कौन होता है? सब्जियां। तो ऑप्शन ए राइट हो जाएगा, ताज़ी सब्जियां। ठीक है, अब ताज़ी सब्जियां में कौन कौन आएगा तो मैं वो भी लिख देता हूँ, जिसमें आपका आ सकता है अंकुरित अंकुरित दाने या हरी पत्तेदार हरी पत्तेदार सब्जियाँ। ठीक है, तो ये सब कोई भी आपका हरा जो कोई भी सब्जी से जुड़ा कोई भी चीज़ हो जाएगा वो सब विटामिन ई का अच्छा सोर्स कहलाएगा। आगे आइए, मानव मस्तिष्क का कौन सा भाग भूख, प्यास और निद्रा का केंद्र है? तो मानव मस्तिष्क जो है उसका कौन सा पार्ट होता है, जैसे ब्रेन होता है ना, ब्रेन कुछ इस तरह का होता है आपका, ठीक है, तो ये आपका क्या है, ब्रेन है, जिसे HINDI में बोलेंगे तो मस्तिष्क बोलते हैं। ठीक है, तो बोल रहा है कि इसका कौन सा भाग जो है भूख, प्यास और निद्रा का केंद्र है, तो उसे बोलते हैं हाइपोथैलेमस। कौन सा होता है? हाइपोथैलेमस। तो आपका ऑप्शन ए राइट हो गया। ये जो हाइपोथैलेमस होता है वो आपका भूख, प्यास और निद्रा का केंद्र होता है। आगे आइए, निम्न में से कौन सा विटामिन रक्त का थक्का बनने के लिए आवश्यक है? ये सबको पता होना चाहिए कि विटामिन कौन सा विटामिन रक्त का थक्का जमने में मदद करता है, तो विटामिन के। कौन करता है? तो विटामिन के करता है। ठीक है, तो ऑप्शन ए सही है, ये ऑप्शन सी सही हो गया।
आगे आइए, उस वैज्ञानिक का नाम बताइए। यहाँ पर आपको वैज्ञानिक का नाम बताना है जिसने कहा था कि पदार्थ को ऊर्जा में बदला जा सकता है। किसको? पदार्थ को ऊर्जा में बदला जा सकता है। कौन कहा था ये बात? ये कहा था अल्बर्ट आइंस्टीन ने कहा था। ऑप्शन डी राइट। ठीक है, आगे आइए। वह उपकरण जो ईंधन की रासायनिक ईंधन की रासायनिक ऊर्जा को सीधे विद्युत ऊर्जा में बदलता है। मतलब आपको यहाँ पर एक डिवाइस पूछ रहा है, ठीक है, डिवाइस का नाम पूछ रहा है कि कौन डिवाइस है जो ईंधन की रासायनिक ऊर्जा को सीधे विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करता है, तो वो होता है ईंधन सेल, बैटरी जिसे बोलते हो आप। तो आपका हो गया ऑप्शन सी राइट। आगे आइए, मानव शरीर में निम्नलिखित में से कौन सी ग्रंथि जोड़े के रूप में मौजूद रहती है? तो कौन सी रहती है? तो अधिवृक्क, ऑप्शन ए राइट हो जाएगा। अधिवृक्क ग्रंथि जोड़े के रूप में मौजूद रहती है। ठीक है, और अधिवृक्क से जुड़े हुए दो बातें जान लीजिए। इसके इसके बाहरी इसके बाहरी भाग को क्या कहते हैं? इसके बाहरी भाग को कहते हैं कार्टेकस। क्या कहते हैं? कार्टेकस कहते हैं। और इसका जो आंतरिक भाग होता है उसे क्या कहते हैं? मेडुला कहते हैं। उसे क्या कहते हैं? मेडुला कहते हैं। ठीक है ना, अधिवृक्क का। आगे आइए, सौ डेसिबल रब का प्रबल प्रबलता स्तर संगत होगा, किसके समान होगा? सौ डेसिबल रब का प्रबलता स्तर एक मशीन शॉप से आने वाली शोरगुल के संगत होता है। किसके संगत होता है? तो एक शोरगुल वाली सड़क से आने वाली ध्वनि नहीं, एक मशीन शॉप के आने वाली शोरगुल से। ऑप्शन डी याद रखिएगा। आगे आइएगा, एक क्षैतिज वृत्त में स्थिर चाल से घूम रहे पिंड के लिए निम्नलिखित में से कौन सा स्थिर होगा? बोला कि एक क्षैतिज वृत्त में स्थिर चाल से घूम रहे पिंड के लिए कौन स्थिर होगा? तो गतिज ऊर्जा स्थिर होगा। कौन होगा? गतिज ऊर्जा जो है आपका स्थिर होगा। ऑप्शन डी राइट। आगे, कुकिंग शॉप पर कुकिंग ताप पर स्थिर रहने वाले क्लोरीन युक्त कृत्रिम स्वीटनर जिसका रूप तथा संवाद शक्कर की तरह होता है, निम्नलिखित में से कौन सा है? क्या बोला? तो उसका कौन सा है? उसे बोलते हैं सुक्रोलोज। उसे क्या बोलते हैं? सुक्रोलोज। ऑप्शन सी राइट है। आगे आइए, निम्नलिखित में से कौन सा एक एंटीबायोटिक नहीं है? आपको ध्यान देना है, नहीं पूछा, आपको ध्यान देना नहीं, एंटीबायोटिक नहीं है। तो oxytocin, oxytocin, oxytocin option B आपका जो है एंटीबायोटिक नहीं है। कारण थोड़ा देख लेते हैं। तो ऑक्सीटोसिन एक पेप्टाइड हार्मोन है, जबकि प्रश्नोक्त अन्य सभी क्या है? एंटीबायोटिक है। इसको छोड़ के सभी एंटीबायोटिक है, लेकिन ऑक्सीटोसिन एंटीबायोटिक नहीं है। आगे, टेपा हेपाटाइटिस बी, हेपाटाइटिस बी विषाणु का उद्भवन काल होता है कितना से कितना होता है? तो ऑप्शन बी याद रखना, तीस से एक सौ अस्सी दिन तक होता है। ठीक है, आगे, निश्वसन के समय डायफ्राम हो जाता है। निश्वसन के समय डायफ्राम क्या हो जाता है? गुंबद आकार का हो जाता है। किसका आकार का हो जाता है? गुंबद आकार का हो जाता है। निम्नलिखित में से कौन सी एक गैस वातावरण प्रदूषक मानी जाती है? तो सल्फर डाइऑक्साइड को, सल्फर डाइऑक्साइड गैस वातावरण को प्रदूषण करने वाला गैस है। ठीक है, इसके चलते अम्ल वर्षा होती है। आगे, निम्नलिखित में से कौन सा बुझा हुआ चूना है? इसमें से कौन सा बुझा हुआ चूना है? तो सी ए ओ एच टू हमारा क्या होता है? बुझा हुआ चूना होता है, जिसे कैल्शियम हाइड्रोक्साइड कहते हैं। ठीक है, आगे, निम्नलिखित में कौन सा बुझा हुआ चूना है? वही हो गया कैल्शियम हाइड्रोक्साइड बुझा हुआ चूना हो गया। और यहाँ पर जो सी ए ओ है, जिसे हम कैल्शियम ऑक्साइड कहते हैं, ये क्या होता है? बिना बुझा हुआ चूना कहलाता है। ये क्या कहलाता है? बिना बुझा हुआ चूना ये कहलाता है, कैल्शियम ऑक्साइड। और कैल्शियम कार्बोनेट भी यहाँ पर है, सी ए सी ओ थ्री। नाम ध्यान से सुनिएगा, ऐसे बोलते हैं कैल्शियम कार्बोनेट। ये आपका क्या होता है? इसे आप चौक भी बोलते हो, या ऐसे बोलते हो चौक।
या इसे चूने का पत्थर व संगमरमर इसी को बोलते हो। इसे क्या बोलते हो? संगमरमर के भी नाम से जानते हो, ठीक ना, या चूने का पत्थर भी बोलते हो। और सी ए यहाँ पर क्या है? ये आपका कैल्शियम है, ठीक है। तो ये सब बातें भी आपको याद रखना चाहिए। आगे आइए, पृथ्वी के वायुमंडल में ऑक्सीजन गैस की मात्रा कितनी होती है? ऑक्सीजन तो सबको पता है 21% होता है, और 78% आपका क्या होता है? नाइट्रोजन गैस होता है। तो हमारा 21% क्या होता है? ऑक्सीजन गैस उपस्थित होता है। तो आपका ऑप्शन यहाँ से ए राइट हो गया। तो इस तरह से मैंने आपको 20 आउट ऑफ 20 क्वेश्चन कंप्लीट करवा दिए। तो जो भी बच्चे लोग bihar deled entrance exam की तैयारी कर रहे हैं और वो ये वीडियो अंत तक देखे होंगे तो उनको ज़रूर ही कुछ ना कुछ फ़ायदा ज़रूर होगा। तो इसी तरह से तैयारी करते रहिए। मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।